ये देखिए हमारी मटर की kachori कितनी अच्छी बन के रेडी हुई है गाइस। आप देख सकते हैं एक एक लेयर साफ साफ समझ में आ रही है। और चलिए मैं आपको एक तोड़ के भी इसको दिखाती हूँ। तो ये देखिए, बहुत अच्छी बनी हुई है। तो वीडियो पसंद आए तो like share subscribe करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you for watching me.
Hello friends, welcome to Munmun ki Rasoi. आज हम MUNMUN Ki Rasoi में बनाएंगे।
सबसे पहले हम डो नीट कर लेते हैं। और डो को नीट करने के लिए यहाँ पे मैंने लिया है मैदा, 2 कप मैंने यहाँ पे मैदा लिया है, थोड़ा सा नमक। और इसके लिए मैंने यहाँ पे गूंथने के लिए यहाँ पे मैंने लिया है देसी घी। तो थोड़ा सा मेल्ट कर लिया है क्योंकि ठंडियों का सीज़न है। तो पहले हम इसका मोयन चेक कर लेंगे। अच्छे से हाथों से हम इसको मैश कर लेंगे इस तरह से। घी का अगर इस्तेमाल आप करेंगे तो कचौड़ियाँ आपकी बहुत ही खस्ता बनेंगी। तो जब हम मुट्ठी बांध रहे हैं तो ये देखिए बन रहा है बहुत ही आराम से। तो बस ये इसका मोयन परफेक्ट है। डो को जो हम नीट करेंगे, पानी से डो को हम नीट करेंगे तो बहुत ज़्यादा टाइट नहीं डो होना चाहिए और बहुत सॉफ्ट नहीं होना चाहिए। पहले हम डो को नीट कर लेते हैं। और ये देखिए डो को मैंने गूँथ लिया है। तो ये बहुत टाइट भी नहीं है और बहुत सॉफ्ट भी नहीं है। अगर टाइट हो गई तो आपकी कचौड़ियाँ बहुत कड़ी हो जाएंगी और सॉफ्ट हो गया तो आप इसको संभाल नहीं पाएंगे। इसलिए हमें ऐसे ही डो नीट करना है। तो चलिए इसको ढक के रख देते हैं एटलीस्ट 20 से 25 मिनट के लिए। इसमें डालेंगे हम रिफाइंड ऑयल, तो 1 चम्मच चाहिए, 1 चम्मच अजवाइन, थोड़ी सी हींग, 12 लहसुन की कलियाँ, 4 हरी मिर्च, 1 इंच अदरक कद्दूकस किया हुआ। और जैसे ही लहसुन का कलर चेंज होने लगेगा, यानी कि लहसुन आपको लगे कि कुक हो गया है, मैंने मटर को डाल देंगे। डाल देंगे टेस्ट अनुसार नमक। Flame high to low medium होना चाहिए। हम कुक कर लेते हैं और इसको कुक होने देंगे। 10 मिनट हो चुका है, आइए देख लेते हैं एक बार। बहुत अच्छे से कुक हो गया है। गैस के फ्लेम को हम कर देंगे बंद। ये देखिए मटर कुछ ठंडे हो गए हैं, इसको हम ग्राइंडर में ग्राइंड कर लेंगे। ये पिस गया है तो इसको अब इसमें खाली कर लेंगे। आप इसमें धनिया भी डाल लीजिएगा, मैं भूल गई डालने के लिए, मैंने डाला तो लेकिन पीसते वक्त डाला है। आप जैसे गैस बंद करिएगा वैसे ही धनिया इसमें मिक्स कर दीजिएगा। धनिया से बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। तो ये देखिए डो को रेस्ट होते हुए 20 मिनट हो गया है और आप देख सकते हैं बहुत अच्छे से ये हो गया है सॉफ्ट। हमारा डो का हम इस तरह से पेड़ा बना लेंगे और इसको हम इसके हम 4 पार्ट करेंगे। जैसे यहाँ पे ये 4 बॉल्स रेडी हुई है। आप इसमें 8 कचौड़ियाँ बना के रेडी कर सकते हैं। और अच्छे से इसको फैला देंगे। बहुत ही इजी है। और छोटी सी एक रिक्वेस्ट है आपसे, वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो यार प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। तो देखिए यहाँ पे मैंने बेल लिया है, आप लंबा गोल जैसे आपसे बेल जाए कोई प्रॉब्लम नहीं है। अच्छे से हम घी को यहाँ पे स्प्रेड कर देंगे। आटे को डस्ट करेंगे, यहाँ पे ऐसे फोल्ड करेंगे, फिर एक बार ऐसे फोल्ड करेंगे, फिर से हम यहाँ पे देसी घी लगाएंगे, फ्लावर को डस्ट करेंगे, फिर से एक बार लगा देंगे, एक बार ऊपर भी ऐसे लगा देंगे, थोड़ा सा फ्लावर डस्ट करेंगे जिससे ये अच्छे से चिपक जाए। और एक बार थोड़ा सा लंबाई में इसको ऐसे खींच लेंगे। चलिए आइए इसको फोल्ड कर लेते हैं। ठीक, देख सकते हैं हम। और धागा ले लेते हैं, धागे की हेल्प से हम इसको कट कर लेंगे। धागे की हेल्प से कट करने से ये बहुत ही अच्छे, बहुत ही नीट एंड क्लीन इसकी कटिंग हो जाएगी। बस इसको इधर रखेंगे और हल्का सा इसको प्रेस करेंगे। जो पोर्शन है हमारा, देखिए यहाँ पे मैंने 6 हमारे रेडी हो गए हैं। चलिए आइए बेल लेते हैं। बेलने के लिए हम सबसे पहले यहाँ पे इसको ऐसे, जिधर ये डिज़ाइन है इसको हम नीचे की तरफ करेंगे, क्योंकि हमें इसकी kachori फिलिंग करनी है, तो इसको हम थोड़ा सा बेल लेंगे। बहुत ही हल्के हाथों से बेलिएगा इसको। तो देखिए यहाँ पे ये बेल गया है। अब क्या करेंगे, यहाँ पे एक बाउल ले लेंगे। इससे क्या होगा कि अगर आप पहली बार भी बना रहे हैं तो आपको बनाने में इसको बिल्कुल दिक्कत नहीं आएगी। और अपने यहाँ पे फिलिंग हम फिल कर देंगे। तो 2 चम्मच हम भर के यहाँ पे डाल रहे हैं। किनारे के पोर्शन को हम पकड़ते हुए इसको ऐसे, जैसे हम kachori के लिए फिल करते हैं सेम वैसे ही इसको हमें ऐसे फिल कर लेना है। तो देखिए, आप चाहें तो ऐसे हथेली पे भी रख के भर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं आती है। तो यहाँ पे 2 स्पून मैं भर ले रही हूँ। अच्छे से हम स्टफिंग करेंगे, कोई भी दिक्कत नहीं है। जैसे नॉर्मल हम kachori बनाते हैं ना, सेम वैसे ही इसको भी हम बना लेंगे। कुछ कचौड़ियाँ मैंने बना के रेडी कर ली हैं। चलिए आइए डीप फ्राई कर लेते हैं। चाहिए हमें नॉर्मल हीट चाहिए, तो ध्यान रखेंगे जिधर से हमने इसको बंद किया है उधर ही इसकी साइड से हम इसको ऐसे डालेंगे। गेट this, ऐसे। एटलीस्ट हम इसको 5 मिनट बिल्कुल नहीं छुएंगे और इसी मीडियम हॉट ऑयल पे ही हम मीडियम फ्लेम पे ही हम इसको कुक होने देंगे। और ये देखिए 5 मिनट हो गया है, बस इसको हम पलट देंगे, स्पून से पलटेंगे। लुक एट this, कितने अच्छे लग रहे हैं। बहुत ही आराम आराम से पलटिएगा और इसको चारों ओर से हमें घुमाते हुए सेक लेना है। फ्लेम लो रखेंगे। इसको सेकने में 8 से 10 मिनट आराम से आपके लग जाएंगे। फ्लेम देखकर आप समझ सकते हैं कि हम कितने लो फ्लेम पे इसको सेक रहे हैं। और ये देखिए दूसरी तरफ से भी ये कैसे अच्छे crispy हो गए हैं। बस हम इसको थोड़ा सा घुमा देंगे, घुमाते हुए चारों ओर हमें इसको सेक लेना है। इस kachori को आपको सेकने में लमसम 12 मिनट आराम से लग जाएगा। और देखिए हो गया है, तो चलिए आइए निकाल लेते हैं। तो ये बहुत ही अच्छे कुक हुए हैं। ये देखिए कितना प्यारा कलर भी आया हुआ है। और ये देखिए कितने प्यारे हमारे बन के रेडी हुए हैं। आप देख सकते हैं एक एक लेयर साफ साफ समझ में आ रही है। और चलिए मैं आपको एक तोड़ के भी इसको दिखाती हूँ। देखिए, ये देखिए। वीडियो पसंद आए तो like share subscribe करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you for watching me.